Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आज हम बात करेंगे Canada IRCC की जो फाइनल रिपोर्ट है, इस साल की परफॉर्मेंस है जो उन्होंने इंटरनेट पे पब्लिश कर दी है, उसके बारे में बात करेंगे। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था, लेकिन तब उनकी रिपोर्ट थी वो अपडेटेड नहीं थी, वो नवंबर तक की थी। अब जो रिपोर्ट है वो पूरे साल की है, एक साल की उसकी उनकी परफॉर्मेंस है, जिसको उन्होंने प्रीवियस ईयर से कंपेयर भी किया है और जिससे हम कुछ आइडिया भी ले सकते हैं वो आने वाले साल में किन किन कैटेगरीज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस करेंगे, उनका मूवमेंट कैसा रहेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और अपने बेल बटन को ऑन कर लो ताकि जो भी मेरे नए वीडियो आएँ आपको वो मिल सकें। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। दोस्तों IRCC ने अपनी रिपोर्ट में बताया है कि उन्होंने 2022 में टोटल 4.8 मिलियन एप्लीकेशंस को प्रोसेस किया है, जो कि लास्ट ईयर से ऑलमोस्ट डबल है। लास्ट ईयर उन्होंने 2.5 मिलियन एप्लीकेशंस को ही प्रोसेस किया था। दोस्तों जो एक्सप्रेस एंट्री या पीआर का उनका फाइल का प्रोसेसिंग था उनका इस साल में वो बहुत नॉर स्लो था, लेकिन बाद में अब बैक टू नॉर्मल हो गया है। और IRCC का ये क्लेम है कि हम अपनी जो पीआर की फाइल्स हैं उसको 100% अचीव करेंगे, उसके ऊपर 100% अचीवमेंट ले लेंगे। तो दोस्तों इस साल जो Canada IRCC का मेन फोकस था वो टेम्परेरी रेजिडेंस के ऊपर था। उन्होंने ऑलमोस्ट जो है सेवन लाख वर्क परमिट्स इशू किए हैं, छः लाख सत्तर हज़ार के करीब उन्होंने स्टडी परमिट इशू किए हैं और दो लाख इक्वंजा हज़ार जो है न्यू सिटीजनशिप उनको उन्होंने लोगों को दी है। दोस्तों आप जानते हो कि कनाडा में लेबर की काफ़ी शॉर्टेज चल रही है। इस शॉर्टेज को देखते हुए कनाडा ने अनाउंस किया है कि आपके पास वर्क परमिट चाहे किसी भी कैटेगरी का हो, आप अपने स्पाउस को कनाडा बुला सकते हो। इससे जो है कनाडा की जो लेबर शॉर्टेज है वो काफ़ी हद तक कम होगी। दूसरा, जो स्टूडेंट्स थे पहले उनको twenty hours in a week काम करना ही अलाउड था, लेकिन अब उन्होंने उनके जो वर्किंग आवर्स है वो अनलिमिटेड कर दिए हैं कि बशर्ते उनकी जो है स्टडी वो स्टडी के ऊपर कोई भी इफेक्ट ना पड़े। Canada IRCC ने जो अपना बैकलॉग है उसको भी काफ़ी कम किया है। रिसेंटली उनका जो दिसंबर का बैकलॉग डाटा है वो 2.2 मिलियन एप्लीकेशंस है उनकी इन्वेंट्री में। इस रिपोर्ट में कनाडा ने अपने फ्यूचर्स प्लान्स को भी बताया है कि जो वो सिटीजनशिप की एप्लीकेशंस हैं 100% डिजिटल होंगी। इसके अलावा अगस्त 2023 तक वो नए 1250 जो हैं वो स्टाफ मेंबर लाएंगे ताकि एप्लीकेशंस की प्रोसेसिंग और स्मूथिंग और फास्ट हो सके। एक्सप्रेस एंट्री को लेकर भी कनाडा ने कुछ अपने स्टेटमेंट्स दिए हैं कि एक्सप्रेस एंट्री में भी कुछ ऐसे कैटेगरीज, पर्टिकुलर कैटेगरीज के ऊपर भी ड्रा ओपन होंगे। टाइम पीरियड तो आप जानते हो कि कनाडा ने जो प्रोसेसिंग है काफ़ी फास्ट की हुई है इस साल, क्योंकि जो मेंशन टाइम है उससे भी कम में जो है वो एप्लीकेशन की प्रोसेसिंग हो रही है और रिजल्ट काफ़ी फास्ट आ रहे हैं। दोस्तों हम इस रिपोर्ट से उम्मीद कर सकते हैं कि जो आने वाला साल 2023 है वो Canada IRCC एंड हमारे सबके लिए जो है वो काफ़ी अच्छा जाएगा।
इस न्यूज़ का जो लिंक है वो नीचे मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर देना। इस वीडियो का लाइक एम मैंने रखा है ट्वेंटी, तो जल्दी से जल्दी इसे पूरा कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा मेरा वीडियो फैला दो ताकि और लोग भी इसकी जानकारी ले सकें। तब तक के लिए गुड डे, गुड बाय।